अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे ढाबा स्टाइल पालक लहसुनी की सब्ज़ी। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी बनकर तैयार होगी। आप जब कभी भी palakisabzi बनाओगे फिर ऐसे ही बनाओगे।
जैसा कि आपको पता है, मैं हमेशा ही आपके लिए नई tasty unique low budget recipes लेकर के आती हूँ। तो आप वीडियो को लाइक शेयर करने में बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है। और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, कमेंट भी ज़रूर किया करें। आपके कमेंट पढ़ना मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे बहुत खुशी होती है जब आप बहुत खूबसूरत से कमेंट करते हो। आप कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आप मुझे दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हो। अगर आप कमेंट करोगे तो मैं आपको thank you भी बोल सकूँगी आपका स्क्रीनशॉट लेकर। तो चलिए पालक की इस सुपर टेस्टी सब्ज़ी को बनाना शुरू कर लेते हैं।
पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, उसमें थोड़ा सा ज़ीरा चटका कर डालेंगे बारीक कटा हुआ पालक, थोड़ा सा नमक डालकर इसे दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई कर लेने के बाद पालक को निकालकर साइड में रखेंगे। अब यहाँ पर मैंने रोस्टेड मूंगफली और चने लिए हैं, इनका बारीक पेस्ट बना लेंगे। अब पैन में फिर से ऑयल डालेंगे, बारीक कटा लहसुन डालेंगे, दो सूखी मिर्च डालेंगे और बारीक कटे प्याज, बारीक कटा टमाटर। आप थोड़ा सा फ्राई कर लेने के बाद पिसी मिर्च, हल्दी और पिसा हुआ धनिया डालेंगे। पहले हमने नमक थोड़ा कम डाला था तो इसलिए अभी थोड़ा नमक और डाल देंगे। अब मूंगफली और चने का जो पेस्ट बनाया था वो डालेंगे। अब इसे ढककर दो तीन मिनट तक के लिए पकाएंगे। दो से तीन मिनट पकाने के बाद फ्राई किया हुआ पालक डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और बस अच्छे से भून लेने के बाद ढाबा स्टाइल आयरन से भरपूर ये पालक की टेस्टी सब्जी तैयार है।
तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें।